अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। बहुत अच्छा मौसम हो रहा है कराची का, वेदर चेंज हो रहा है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, थोड़ी सी ड्राइनेस बढ़ गई है। तो आप सबको कैसा मौसम लग रहा है और आप लोगों के शहरों में कैसा मौसम है आजकल, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। सुना है इस साल सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होने वाली है। हमारे एरिया में वैसे भी हर साल बहुत ज़्यादा गैस की लोड शेडिंग होती है विंटर्स में, बट देखते हैं फिर इस साल क्या होने वाला है। तो जब तक जितने व्लॉग्स बन सकते हैं बना लेते हैं, अदरवाइज़ फिर कुछ करना पड़ेगा। बहुत सिंपल सा खाना बन रहा था आज भी। मैंने guar ki Sabzi बना ली थी, उसे मैंने चपाती के साथ और सैलड के साथ सर्व किया था। बेटे ने लेफ़्ट ओवर बिरयानी खा ली थी। जैसे मैंने आप लोगों को कल की वीडियो बताया था कि वो सब्ज़ियाँ इतने शौक़ से खाता नहीं है, अगर कोई ऑप्शन ना हो तो फिर ऑब्वियसली उसे खाना पड़ता है, बट कल बिरयानी बची हुई थी तो फिर उसने बिरयानी ही खा ली थी। guar ki Sabzi बहुत सिंपल और बहुत झटपट बनती है। लोग यूजुअली मैंने देखा है कि कुछ लोग इसे बॉयल भी कर लेते हैं सेपरेट, बट मैं इसे डायरेक्ट ग्रेवी में ही डालकर कुक करती हूँ। अगर आप लोग भी सेपरेट बॉयल करते हैं तो प्लीज़ मुझे उसका तरीका बताइएगा, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी। guar phali को वॉश कर कर मैंने ड्राई कर लिया था और अब इसका टॉप और बॉटम मैं काटने के बाद इसे बहुत छोटे पीसेस में, बाइट साइज़ पीसेस में कट कर रही थी। और मैं हमेशा भिंडी, ग्वार, हरा धनिया, हरी मिर्चें, इन तमाम चीज़ों को कट करने के लिए सिज़र का ही इस्तेमाल करती हूँ। इवन मैं मीट भी किचन सिज़र से ही कट करती हूँ, इसलिए किचन सिज़र मेरे किचन में बहुत इंपॉर्टेंट गैजेट है। इसके बगैर मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आता कि मैं काम किस तरह से करूँ। ग्वार की कटिंग करने के बाद मैंने टमाटरों को पीस लिया था, उसे हैंड ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लिया था और इसके बाद कुकिंग स्टार्ट की थी। पैन में सबसे पहले मैंने ऑयल डाला है और इसके अंदर मैंने ज़ीरा और कड़ी पत्ते का बघार डाला था। और कैमरे का स्टैंड सही करते करते वो तेल इतना ज़्यादा गर्म हो गया था कि जब मैंने इसके अंदर ब्राउन प्याज डाली तो बहुत ज़्यादा तेल उड़ने लगा था। तो मैंने इसे प्याज डालने के बाद कुछ देर के लिए कवर कर कर रख दिया था। आजकल मैंने तैयार ब्राउन प्याज बाज़ार से ली हुई है, मैं ज़्यादातर उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था ताकि ऑयल थोड़ा सेटल हो जाए। इसके बाद मैंने इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला और इसे कुछ देर के लिए सौते कर लिया था ताकि उनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। इसके बाद आप इसके अंदर टमाटरों का पेस्ट डाल दीजिए और साथ ही सारे स्पाइसेस भी ऐड करने हैं। टमाटर को बस डालकर हल्का सा स्टिर किया था और इसके बाद मैंने इसके अंदर जो चार बेसिक मसाले हमारे घर में तकरीबन हर रेसिपी में यूज़ होते हैं वही ऐड किए थे। नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। बहुत कम क्वांटिटी में मैंने धनिया पाउडर भी इसमें ऐड किया है।
और तमाम मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैंने इसे कवर कर कर दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम के ऊपर छोड़ दिया था ताकि टमाटर भी अच्छी तरह से गल जाए और मसाले बहुत अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। इसके बाद लिड हटाकर मैंने इसकी बहुत अच्छे तरीके से कुछ देर तक भुनाई कर ली थी और थोड़ा सा मैं इसमें पानी भी डालती जा रही थी और मैंने बहुत अच्छी तरह से मसाले को भून लिया था। जब मसाला अच्छी तरह से भुन गया और तेल छोड़ दिया था तब मैंने इसके अंदर guar ki phali ऐड कर दी थी और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर कर कुछ देर के लिए तकरीबन एक दो मिनट के लिए कवर कर कर इसे कुक होने के लिए रख दिया था। और फिर लिड हटाकर दोबारा एक आध दफ़ा मिक्स किया और फिर मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड किया था और इसे कवर कर कर गलने के लिए छोड़ दिया था। मेरी तकरीबन तमाम सब्जियों की रेसिपी ऑलमोस्ट सेम ही है, बस इसे इतनी देर तक कुक कर लिया था कि ग्वार अच्छी तरह से गल गई और ग्रेवी जितनी हमें ज़रूरत होती है ज़ाहिर है उसी हिसाब से हम इसमें पानी एडजस्ट कर लेते हैं। सबसे लास्ट में मैंने इसके अंदर लेमन जूस ऐड किया था और थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से स्प्रिंकल कर दिया था। बस मज़ेदार सी और झटपट तैयार होने वाली guar phali ki Sabzi तैयार थी। शाम को मेरा बेटा घर के नज़दीक से ही मेरे लिए पानी पूरी लेकर आ गया था क्योंकि उसे पता था कि मुझे बहुत दिनों से मिर्चली के गप्पा घोटाला की बहुत क्रेविंग हो रही है और मैं जा नहीं पा रही हूँ क्योंकि वीकेंड पर ही जाना होता है और आजकल बच्चे इतना ज़्यादा बिज़ी हैं अपने काम की वजह से कि हम वीकेंड पर कहीं भी नहीं जा पा रहे और मैं और मेरे हस्बैंड बच्चों को छोड़कर कभी कहीं नहीं जाते और ना ही बाहर जाकर कुछ खाते पीते हैं। तो वो बस मेरे लिए लेकर आ गया था। इंशाल्लाह मिर्चली का जब भी गप्पा घोटाला खाने जाऊंगी तो मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी, मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद है। और इसके अलावा मैं लियाकताबाद की मशहूर गोलगप्पे जो हैं वो भी मुझे बहुत पसंद है। इसके अलावा मीठी पूरी धोराजी की, ये तीन चार चीज़ें हैं जो मुझे बहुत क्रेविंग होती रहती है। इस वक्त भी जब मैं इन चीज़ों का ज़िक्र कर रही हूँ तो मुझे बहुत क्रेविंग हो रही है। खैर, पानी पूरी में मैंने होल्स कर लिए थे और मतलब जो इसके गप्पा होते हैं उनमें मैंने होल्स कर लिए थे और इसके अंदर पार्सल में जो हमें बॉइल्ड छोले मिले हुए थे वो मैंने तमाम पूरी में इक्वली डिवाइड कर दिए थे। और इसके बाद इसके ऊपर मैंने दही की सॉस जो उन्होंने अलग से दी हुई थी वो डाल दी थी। दही फेंटा हुआ दही था और I think उसमें कोई शुगर नमक कुछ भी ऐड नहीं किया हुआ था, जस्ट सिंपल दही था। उसके ऊपर थोड़ा सा रेड सॉस उन्होंने थैली के अंदर ही डाल दिया था, बहुत कम क्वांटिटी में था इसलिए उसका इतना कोई ख़ास फ्लेवर नहीं आ रहा था। I think just चाशनी थी रेड कलर वाली, तो वो उन्होंने इसके अंदर डाली हुई थी। और तमाम पूरियों में मैंने वो भी डाल दिया और प्याले में पानी अलग से निकाल लिया था और फिर हमने बस इसे इंजॉय किया था। आप लोगों को ज़्यादा मीठी पूरी पसंद है या आ, सिर्फ पानी पूरी सिंपल इंजॉय करते हैं, ज़रूर बताइएगा।
इसके बाद बेटी ने कुछ नया ट्राई किया था। वो इस तरह की experiment cooking करती रहती है और फिर हमें ट्राई करवाती रहती है। ये कुछ राइस स्नैक था, बॉइल्ड राइस के साथ इसने ये तैयार किया था इसकी बेस को, और बहुत क्रिस्पी बेस थी। उसे फ्राई करने के बाद इसके ऊपर ये थोड़ी सी टॉपिंग है जिसमें मेयो, I think mushrooms हैं, टबैस्को है और स्प्रिंग अनियंस वगैरह हैं, और इन सब के साथ इसे टॉप किया था। मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद आया था। और इसके अलावा ये इसका जो स्मूदी बोल मैंने आप लोगों से लास्ट वीडियो में ज़िक्र किया था कि जब मैं नहीं थी और मैं वीडियो क्लिप शूट नहीं कर पाई इसका, तो उसके अपने मोबाइल में ये क्लिप मौजूद था जो मैंने उससे ले लिया है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। इसमें तमाम फ्रोज़न फ्रूट्स हैं, बनाना, मैंगो, स्ट्रॉबेरी, थोड़ा सा हनी है और थोड़े दही के साथ उसने इन फ्रोज़न फ्रूट्स को ब्लेंड किया है। उसे बोल में निकालने के बाद इसकी टॉपिंग के लिए चॉकलेट चिप्स, थोड़े से चॉप्ड नट्स और इसके अलावा ओट्स को ड्राई रोस्ट कर कर ऊपर से टॉप किया था। बहुत मज़ेदार था, डाइट के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह जल्द दूसरी वीडियो के साथ आप लोगों के साथ मिलूंगी। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।